सबसे पहले मैं बता दूँ आपको मंत्री जी की जो बात है स्टेट्मेंट है से क्या लिखते है मंत्री जी कि उ इसको नौकरी नहीं मिलती वह V di e r ka l ata यह हमारे नि संक जी है जिनके पास की देश का सबसे बड़ा पद है HRD मिनिस्टर है इनका स्टेटमेंट यार मैं इनकी बहुत रिस्पेक्ट करता रहा इसलिए कि यह मंत्री है इसलिए कि पड़े लिखे हैं अब बताओ पड़े लिखा इंसान ऐसी बाते करें आप बताओ कि जिसके पास कोई नौक सबसे बड़े जिम्हेंदारी इन ही लोगों की और यही लोग आपको और हमें वेरोज़गार बनाने का सबसे बड़े जिम्मेदारी इन ही लोगों की है और यही लोग हमें जो है इस तरह से कमेंड करते हैं बहुत ही दिल को ठेस पहुंचती है साथ में यह कह रहे हैं कि यह गुनवत्ता नहीं है क्वालिटी नहीं है टीचर के लिए हम ऐसा मापदन अपनाएंगे कि लिखावें होने कि IAS से कठिन होगा इतना कठिन यह करने वाले हैं मुझे समझे नहीं आता कि हमारे मंत्री जी क्या चाहते हैं यह आप इतने बीड़ स्टूट है यह वहां पे आप क्वालिटी रखिए न वहां पे आप वह मापदन रखिए कि बीड़ वही बंदा कर पायगा जिसके अंदर वह क्वालिटी होगी और बीड़ करने के बाद सीधा ही टीचर मना दो उसके बाद टैट एक्जाम पास करोगे लेकिन पहले तो बीड़ करने के लिए पापड़ वेल है उसके बाद पास करने के लिए फिर भी विरोजगार है नौकरी नहीं है और मंत्री जी कह रहे कि फोस तैयार हो रही है और हम ऐसा मापदन अपनाएंगे कि आई एस बनने ज अगर पानी डलना है तो घर में डालो जरूर बढ़ा होगा फले बंब यडा करेंगे लेकिन आपने जड़ कमजोर कि अबयार बहत पेकर आकद पास करेंगे उसके बाद क्या होगा बात बहुत है जहां जब रहा हूं उसके पर कशल आपं पहुंचाना चाह रहा हूं मेरी कि दिलाने की दूर की बात है आप उतना कमेंड कर रहे हो कि इतना टफ बना जी टीचर बना है इसके पास पैसे हैं अमीर को ब्लेगा लाथ नेगी तैट कर लेगां तुम्हारा टीचर भी बन जाएगा, कहां कॉालिटी है, मुझे समझ यह नहीं आता, कि आप कॉालिटी कहां चाहा रहे हैं, आप कहरें, नहीं सिक्सानीती की में बात कर रहा हूं, यह नहीं सिक्सानीती में इंटर्विव को उन्होंने जोड़ा है, बहुत मैंने तो डद कर जम कर इसका किया, इंटर्विव का, आप क्वालिटी रखें कोई दिक्रत में, मुझे क्वालिटी से कोई फरक नहीं पड़ता, मैं हर एक्जाम पास करने के लिए तयार हूं, बट यह इंटर्विव की आप बात कर रहे हूं, सबसे बड़ा घोटाला, सबसे बड़ी दुकान में फेल हो जाओगे, तो मंतरी जी आप इंटर्विव रखवाना चाहरे हो, तो वहां पर पैसा चलेगा, पैसा चलेगा, घोटाला होगा, घोटाला होगा, तो दुकाने खुलेंगी, यह बुरा मतमाना, लेकिन कड़वा सच है यह, कि जहां और उपर लेवल तक आप बढ करने में, उसके बाद टैट पास नहीं हो पाया था, बड़ी मुस्किल से महिनत करने के बाद टैट पास किया, अब क्या मिला जी भी है, फिस एक नया एक्जाम सुरू कर दो, अब वहां पर क्या है, कि इतने पैसे तो बेरुजगार से एठ रहे हो, पहले तो बीएड में, उसके बाद टैट में, इतनी बाद फॉर्म बरो, फॉर्म बरो, हर छेचे मेने बाद आप आप यह निकल रहे होते हैं, और लाखों हजारो करोनों कंडिडिट फॉर्म बरते हैं, तो आपकी जेब गरम हो रहे हैं, तो बेरुजगार ही रह जाएगा, लेकिन हाँ, जिसके पास पैसा होगा, वो सेट हो जाएगा, तो यहार हम तो गरीब लोग रहे हैं, हम तो कहीं के नहीं रहे हैं, लेकिन वो श्ट्रेगल जाके वहाँ पे दैन्ड हो जाता, उसकी कमर तूट जाती है, जहां पे आप इंटर्व्यू रखवा रहे हो, नई सिक्सानीती में, और वहाँ पे करियर कम कुछ ऐसे टीचर बनाना चाहरे, टीचर बना रहे हो आईस बना रहे, आईस ना कर ले बंदा, अगर आपके टीचर का एक्जाम देना हो बन देने, तो आईस ना पास कर ले, तो आपसे रिक्वेस्ट है भाईयो कि इस वीडियो को शेर जरूर करें, कमे अगर आपको अपने दिल की आवाज लगे, तो जरूर शेर करना और इतना शेर करना किया, निसंक मंत्री हमारे जो है, HRD मिनिश्टर है, पोक्रेश्ट है, आज यह उन तक बात पहुँचे, और जो यह लोग शिक्षा को बिजनिस बताते हैं, उन पर सिकंजा आप, कसे आप, लेकिन आप पेड़ में जर में पाने दे, बस धन्यवाद,